नमस्कार, मैं Ashish Pathak आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। कल मैंने एक O Level के समकक्ष आहारता पे वीडियो बनाया था। काफ़ी बच्चों के कमेंट आए हैं, बहुत से बारे बच्चे पूछ रहे हैं, फ़ोन करके भी पूछ रहे हैं। उस मैंने वीडियो में भी बताया है, क्लियरली बताया है, लेकिन शायद आप लोगों को समझने में कोई चीज़ दिक्कत हुई। और कल रात्रि में computer operator की जो भर्ती आई उसमें O Level के समकक्ष आहारता जो चीज़ें हैं वो आपको दिया हुआ है। और मैंने जब आपको बताया था उसमें मैंने एक उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड से रिलेटेड जो आहारता थी, ठीक है, O Level के लिए वो मैंने बताई थी, और एक जो जियो आया था उत्तर प्रदेश सरकार का वो बताया था। दोनों में मैंने कंपैरिजन किया था और बताया भी था कि जियो ही लागू होने के चांस है। और वही हुआ कि जब computer operator की भर्ती आई तो जियो आपको देखने को मिला उसमें कि जो आपके गवर्नमेंट ऑर्डर आया था O Level के समकक्ष आपका उत्तर प्रदेश सरकार का, वही लागू किया गया है। अब सबसे बड़ी बात, कई सारे सवाल बच्चे पूछ रहे हैं, उनमें सबसे बड़ा जो डाउट है, देखो जो जनरल डिप्लोमा है उस पर मैं बात बाद में करूंगा। आप लोग कहते हो सर ये सर्टिफिकेट किया है, फला इंस्टीट्यूट से किया है, फला इंस्टीट्यूट से किया है। मैं पहले भी उस पर क्लेरिफिकेशन दे चुका हूं कि कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूट, ध्यान रखिएगा, अगर कोई ऐसा इंस्टीट्यूट जिसे आपका किसी बोर्ड के द्वारा, जैसे अगर मैं बात करूं यूपी इलेक्ट्रॉनिक्स एक बोर्ड है, उसके द्वारा कोई मान्यता प्राप्त है, या एआईसीटीसी अप्रूव्ड है, या कोई शिक्षा से रिलेटेड किसी सेंट्रल का कोई बोर्ड हो, या किसी स्टेट गवर्नमेंट का शिक्षा से रिलेटेड कोई बोर्ड है। सपोज करिए माध्यमिक शिक्षा परिषद एक बोर्ड है ना एजुकेशन से, उसके द्वारा कोई कोर्स कंप्यूटर का कराया गया हो और उसका सर्टिफिकेट दिया गया हो, वो मान्य होगा, ना कि किसी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट का बनाया हुआ सर्टिफिकेट मान्य होगा। ठीक है, कई बार बोल चुका हूं, तो इस बात को क्लेरिफाई कर लीजिए। पता चले आप लगाओ फिर बाद में मेहनत करो और लास्ट में डीबी से बाहर हो जाओ। दूसरी बात सबसे बड़ी कि जो PGDCA किए हैं आप यूनिवर्सिटी से किए हैं, एआईसीटीसी अप्रूव्ड है, ठीक है, वो आप लोग निश्चिंत रहिए, आप लोग एलिजिबल हो। अब रही बात, कई बच्चे बोले सर मैंने कॉमर्स से पढ़ा था और PGDCA कर लिया, मैंने बायोलॉजी से पढ़ा था PGDCA कर लिया। ये पिछली बार भी मैंने पॉइंट जब ASI SI की भर्ती आई थी तो उस समय भी मैंने ये कहा था कि आयोग पर इस पर कंसीडर करना चाहिए कि वो उसने अपने पॉइंट क्यों रखा था, लेकिन सही हुआ कि वो चीजें सब खत्म हो गई।
सब चीज खत्म हो गई। अब आपका जो जियो है उत्तर प्रदेश सरकार का, उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो PGDCA के लिए कोई आफत नहीं है, कोई भी पीसीएम ये सब चीज की कोई जरूरत नहीं है, उसमें कहीं भी जियो में नहीं लिखा हुआ है। और उसी को उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड ने भी लागू किया है O Level के समकक्ष में। तो पिछली बार का भूल जाइए जो भर्ती में क्या था, बाकी मैक्सिमम चीजें सेम है, इसलिए मैं उस पर नहीं बात करूंगा। जो आपके ज्यादातर सवाल है, जो ऑथेंटिक सवाल है कि PGDCA, B.Tech और ग्रेजुएशन में कंप्यूटर, ठीक है, इन तीन पॉइंट पर B.Tech क्या ऑल ब्रांच एलिजिबल है, O Level के इक्विवेलेंट माना जाएगा एसआई एएसआई के लिए या computer operator के लिए? मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। और ग्रेजुएशन में कंप्यूटर अगर है तो कितना होना चाहिए, क्या वो O Level के समकक्ष होंगे कि नहीं, इस पर बहुत सारे आप लोगों के कंफ्यूजन है, मैं क्लियर करना चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से, ये ध्यान रखिएगा। अगर मैं बात करूं जो जियो आया है computer operator की भर्ती, और ये O Level के समकक्ष एसआई एएसआई और computer operator दोनों के लिए लागू होगा। बस computer operator में एक बेसिक नेसेसरी ये चीज है कि आप फिजिक्स और मैथ टेन प्लस टू में होना चाहिए, उसके बाद O Level या O Level के समकक्ष होना चाहिए। एसआई एएसआई में ऐसा कुछ नहीं है, उसमें स्नातक के साथ आपका O Level होना चाहिए। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। स्नातक आप किसी भी स्ट्रीम से हो सकते हो, चाहे आप मैथ पढ़े हो चाहे ना पढ़े हो। अब हम थोड़ा सा आपको वो जियो दिखाते हैं जो आपके computer operator में लगा के भेजा गया है O Level के समकक्ष। थोड़ा सा आप गौर करोगे तो यहां पर अगर मैं बात करूं जो PGDCA वाली बात है, ठीक है, कुछ बच्चों के क्लियर नहीं हो पाए थे, तो यहां आपको थोड़ा सा मैं ब्राइटनेस कम करता हूं और PGDCA की बात करता हूं। तो यहां कहीं भी डोएक से मान्यता प्राप्त लिखा है, ये ध्यान रखिएगा। यहां पर ये चीज ध्यान रखिएगा कि ये चीज तो है कि आपका केंद्र राज्य सरकार किसी बोर्ड या विश्वविद्यालय या यूजीसी या एआईसीटीई अप्रूव्ड है या नीलेट से है, मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्था से टेन प्लस टू या स्नातक के उपरांत की जाने वाली कम से कम एक वर्ष की अवधि का PGDCA या डीसीए पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो तो वो O Level के समकक्ष माने जाएंगे। समझ में आ गई बात? इस बात को क्लियरली कोई भी पीसीएम की जरूरत नहीं है यहां पर, ठीक है। इसको खारिज किया गया है, ये वाला चेंज कर दिया गया है, ठीक है। ये जियो में पहले मैंने बोला भी था कि बाकी सबके लोक सेवा आयोग अधीनस्थ में ये सब चीजें नहीं चलती, बस PGDCA होना चाहिए। तो यही चीज यहां पर भी लागू की गई है पुलिस भर्ती बोर्ड में, ठीक है। तो आप चाहे कॉमर्स से पढ़े हो, चाहे आ, आप आर्ट साइंस से पढ़े हो, अगर एसआई और एएसआई की भर्ती के लिए आपने PGDCA किसी यूनिवर्सिटी से किया है तो आप निश्चिंत रहिए, आप भर सकते हैं फॉर्म को, आप O Level के इक्विवेलेंट हैं। मेरी बात समझ लीजिएगा, एक डाउट क्लियर। अब दूसरे पे हम आते हैं कि स्नातक में मेरा कंप्यूटर, कंप्यूटर स्नातक स्तर पर एक विषय के रूप में कम से कम एक वर्ष कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन रहा हो। एक वर्ष, एक वर्ष मतलब टोटल बारह महीना, ट्वेल्व मंथ अगर आपने कंप्यूटर साइंस, कोई कंप्यूटर साइंस मतलब कंप्यूटर साइंस एक बहुत बड़ा व्यापक चीज है। कंप्यूटर साइंस के अंदर नेटवर्क का कोई सब्जेक्ट पढ़े हो, जैसे कंप्यूटर नेटवर्क, कोई सॉफ्टवेयर पढ़े हो, कोई प्रोग्राम पढ़े हो, ये कुछ पढ़े हो आप, ठीक है। कंप्यूटर साइंस थोड़ा ब्रॉड होता है, एप्लीकेशन थोड़ा कम होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो इससे रिलेटेड कुछ भी पढ़ा है, कंप्यूटर नेटवर्क हो गया, सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर के कोई रिलेटेड, कोई आपने कंप्यूटर के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ी है, तो वो सब कंप्यूटर साइंस का भाग होता है, ठीक है। फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर्स पढ़ा है, वो सब एप्लीकेशंस के पार्ट हो जाएंगे। तो अगर एक वर्ष तक आपने स्नातक में पढ़ा है तो आप चाहे बीए किए हो, चाहे आप बीएससी का डिग्री लिए हो, ठीक है, चाहे आप कुछ भी किए हो, अगर आपने कोई ग्रेजुएशन डिग्री में एक साल तक कोर्स में आपका कंप्यूटर है, निश्चिंत रहिए आप O Level के बराबर है। अब एक पॉइंट ये नहीं बच्चों को क्लियर हो रहा है, यहां ध्यान दीजिएगा। बोला है BSc IT, MCA, BTech, A level, B level, C level के computer course, BCA, MSc cyber law and security, BSc में कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन, है ना। आप ये ध्यान रखिएगा, ये सब में कॉमा लगा है, बीएससी आईटी हो, MCA, BTech, A level, B level, C level के कंप्यूटर कोर्स हो, बीसीए हो, MSc cyber law and security हो, बीएससी में कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में कम से कम किसी एक वर्ष में रहा हो।
ठीक, अब ये पॉइंट थोड़ा सा क्लेरिफाई नहीं हो पा रहा है। इस पॉइंट का क्लेरिफिकेशन क्या है, ये कहना क्या चाहता है, ये ध्यान रखिए। मेरे अकॉर्डिंग यहां बोला है कि BSc IT, MCA, BTech, A level, B level, C level के कंप्यूटर कोर्स, ये हो गया। फिर BCA, MSc cyber law security, BSc में कंप्यूटर साइंस, ये ध्यान रखिएगा, बीएससी में कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर एप्लीकेशन के विषय के रूप में कम से कम किसी एक वर्ष में रहा हो, ये सभी लोग एलिजिबल हैं। अब यहां पर कुछ लोग अलग-अलग इसका मतलब निकालते हैं। सबसे बड़ी बात मतलब यह है निकला कि यहां पर यहां यह भी कहा जा रहा है कि बीटेक में कम से कम एक वर्ष कंप्यूटर पढ़ा हो। ये कहां लिखा हुआ है बीटेक में एक वर्ष कंप्यूटर पढ़ा हो? अब हो भी सकता है, नहीं हो सकता है, उसकी बात मैं एक बात बता रहा हूं। इसने यहां से जो कॉमा लगाया, लिखा बीएससी में कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में कम से कम किसी एक वर्ष में रहा हो, एक विषय के रूप में रहा हो। जनरल बीएससी में अगर आपने कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में कम से कम किसी एक वर्ष में रहा हो तो आप एलिजिबल हैं बीएससी में। जब यहां लिख दिया स्नातक स्तर पर एक विषय के रूप में कम से कम एक वर्ष कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर एप्लीकेशन रहा हो, जब पांचवां पॉइंट लिख दिया तो ये भी लिख दिया यहां पर अलग अलग, कोई भी किसी भी तरीके से बस जियो निकाल दिया गया था। तो ये ध्यान रखिए, इस पॉइंट से तो यही क्लियर होता है, बाकी आयोग है क्या मानता है ध्यान रखिएगा। बीएससी में कंप्यूटर साइंस में कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में कम से कम एक किसी कम से कम किसी एक वर्ष में रहा हो, ये चीज हो गई। और बीटेक, एमसीए, बीएससी आईटी तो वो चीज तो वो प्रोफेशनल डिग्री है ही है, लेकिन ये कहां बताया कि बीटेक मैकेनिकल वाले के लिए क्या चाहिए। बीटेक मैकेनिकल, बीटेक सिविल ये भर सकते हैं क्या बीटेक सिविल वाले? ठीक है, वो क्या O Level के समकक्ष माने जाएंगे? ये आपने कहीं भी क्लियरिफिकेशन नहीं हो रहा है। तो मेरा तो मानना यह है कि जो यहां पर लिखा है इसका मतलब बीटेक ऑल ब्रांच, इसका मतलब बीटेक ऑल ब्रांच हो जाएगा अगर ऐसे जियो में लिखा है तो, ठीक है, क्योंकि BSc IT, MCA slash BTech, A level, B level, C level के computer course, A level, B level, C level ये अलग कराती है डोएक, ये एक कंप्यूटर कोर्स होता है, ये इसके लिए लिखा है, ठीक है। और बीटेक यहां जो लिखा है वो बीटेक इंडिकेट कर रहा है कहीं ना कहीं ऑल ब्रांच के, क्योंकि मैक्सिमम यूनिवर्सिटियों में एक साल बीटेक में कंप्यूटर होता ही होता है, सेमेस्टर वाइज कंप्यूटर पढ़ाया ही जाता है। तो इस वजह से इस वाले जियो में हमारे हिसाब से आपका ये ध्यान रखिएगा कि होना चाहिए बीटेक ऑल ब्रांच कहीं ना कहीं O Level के इक्विवेलेंट माना होगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखिए। वो कहीं ना कहीं सभी ब्रांच के लोग कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ते हैं, वो एक साल पढ़ते हैं, ठीक। इस बात को क्लेरिफाई यही कर रहा है कि ये आपका कहीं ना कहीं एलिजिबल है बीटेक, क्योंकि अगर ऐसा होता तो यहां पर जो लास्ट पॉइंट इन्होंने दिया है इस पर कि जो डिप्लोमा इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग उत्तीर्ण हो, तो इसके लिए एक अलग से पॉइंट बनाया है डिप्लोमा वालों के लिए। डिप्लोमा वालों के लिए जो कंप्यूटर में, इंफॉर्मेशन में और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में यही जो होंगे उनका जो डिप्लोमा होगा, चाहे वो पॉलिटेक्निक किए हो, चाहे नीलेट, चाहे यूजीसी से डिप्लोमा किए हो अप्रूव्ड, तो उनके लिए सिर्फ तीन ब्रांच यहां पर डिफाइन किया गया है। तो जाहिर सी बात है बीटेक तो डिप्लोमा से ऊपर होता है, तो वो O Level के ऊपर की चीजें हैं, तो वो वहां पर बीटेक ऑल ब्रांच अलाउ है, ठीक है। क्योंकि आप खुद अपने मार्कशीट में देखिएगा, आप सभी पढ़े होंगे एटलीस्ट साल भर तो कंप्यूटर का सब्जेक्ट किसी ना किसी तरीके से, कोई भी ब्रांच वाला हो उसके एप्लीकेशंस को। तो इस बार को क्लियर कर लीजिएगा, यही है, ठीक है। बाकी आपको जो मैंने बताया वो सब चीजें वही हैं, ये ध्यान रखिएगा। ये जो नया जियो है उसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूं। और स्नातक में आपने किसी भी कोई भी डिग्री लिया हो, एक साल कंप्यूटर साइंस मतलब उसके अंतर्गत कंप्यूटर साइंस के आने वाले कोई भी सॉफ्टवेयर या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपने पढ़ा है तो आप एलिजिबल हो। ये बात डाउट क्लियर हो गई। और मैं बार बार वही बोल रहा हूं, चाहे ADCA, DCA, DOAP, जो भी कोर्स आपने किया हो वो अगर यूजीसी से अप्रूव्ड, नीलेट से अप्रूव्ड या एआईसीटीसी अप्रूव्ड संस्था से है तभी मान्य होगा। किसी रजिस्टर्ड अपना नंबर ले लिया हो और ऊपर लिखवा दिया हो कि गवर्नमेंट, यूपी गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड है, उससे नहीं होगा, किसी बोर्ड के द्वारा हो, ठीक। तो ये आप लोग क्लेरिफाई कर लीजिएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो बीटेक वाले आप भर सकते हो, निश्चिंत रहिए। PGDCA के लिए कोई मैथ पीसीएम की जरूरत नहीं है, आप किसी से भी हो, आप PGDCA किए हैं तो आप O Level के समकक्ष हैं। ये आपके डाउट क्लियर हो गए। अब कोई दिक्कत कोई समस्या होगी तो ज़रूर कमेंट करिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे। ऐसा ना हो कि आप लोग ये सोच के फॉर्म ना भरें, चाहे जो भी चीज़ें हो, तो उससे दिक्कत आपको हो जाए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। पिछली बार बाकी सब चीज़ डिपेंड करता है भाई आपके पैनल पे, जो डीवी का पैनल होता है। कल पिछली बार मैं कहा, मैं रिकॉर्ड बता रहा हूं, पिछली बार ऐसा हुआ कई लोगों के डीवी को डीबी में पास हो गए। बाद में जब रिजल्ट आया तो वहां से पता चला कि कुछ लोगों को जो डीबी में पास थे रोक लिया गया। जब वो बच्चे गए पुलिस भर्ती बोर्ड तो उन्होंने बोला, तो उस समय क्योंकि सब लोग एक तरफ से जाते नहीं इकट्ठा होके, और कुछ बच्चे इकट्ठा होके गए थे, कुछ बच्चे अलग अलग गए। तो जो बाद में गया तो कुछ लोगों को है ठीक है तुम बोल दिए ऐसा है, उन्होंने जमा कर लिया और भगा दिया। अब वो बच्चे वहां से निगेटिव होके आए कि भगा दिया गया तो हो सकता है हमारा लिस्ट नहीं आई, अगली बार लिस्ट नहीं आई, जो टाइपिंग के लिए लिस्ट आई थी उसमें उनका नाम नहीं दिया। और 10 बच्चों का ग्रुप एक दिन गया था तो वो मुझे फोन करके बोले कि सर आज हम गए थे, हमने डीजी को ऐसा ऐसे बताया इसके बारे में, और उनका भी टाइपिंग के लिस्ट में नाम नहीं था, डीबी पास थे और लिस्ट में नाम नहीं था। तो कहा गया था ऐसा ऐसा कि आपको डीबी में फेल किया गया है, आपका जो सर्टिफिकेट है। वो कहें कि जब हमें पास दिखाया गया था तो क्यों, क्यों फेल किया गया। तो जब वो अपना पूरा प्रमाण वहां पर लगा के आए तो उनका अगली लिस्ट आई नहीं, उनका एडमिट कार्ड आ गया था। तो वो हमें फोन करके बताए थे कि सर मेरी लिस्ट तो नाम में नहीं आया, लेकिन जो एडमिट कार्ड टाइपिंग का आया है वो आ गया है। तो सब कुछ डीबी के पैनल पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। हम और आप यहां पे जो नोटिस दिया है उसके अकॉर्डिंग तो भाई यही है कि बीटेक ऑल ब्रांच अलाउ है और PGDCA के लिए कोई पीसीएम नहीं चाहिए, आप अलाउ हो, ठीक। चलिए, तो इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए, तैयारी करते रहिए। और टीम Pariksha Plus इसका कोर्स भी चला रही है, जिन्हें भी कोर्स में इनरोल्ड होना है आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, वहां से कोर्स में इनरोलमेंट ले सकते हैं, ठीक है। अभी ऑफर चल रहा है प्राइस का, आ कोई दिक्कत कोई समस्या है तो आप इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। Nine four five triple zero six double zero seven और इक्यानवे उनतीस उनहत्तर सत्तर अस्सी पर कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हैं। आप बाकी कोर्स में रजिस्टर होना है तो live dot Pariksha plus dot O R G आप वेबसाइट ओपन करिए यहां से, ठीक है। और यहां पे आप जब live dot Pariksha plus dot O R G पे जाएंगे, कोर्सेस में देखिए कंप्यूटर ऑपरेटर भी चल रहा है और हमारा जो है यूपीपी में यहाँ पे आप जाएंगे यूपीपी के, तो यहाँ आपको ASI 2.0 और computer operator भी चल रहा है और दोनों का कॉम्बो चल रहा है वो 1200 में चल रहा है। दोनों का जो कॉम्बो है वो 1200 में आपको मिल जाएगा। जीएसटी अभी ऑफ कर दी गई है आपकी, ठीक है। तो जो लोग इच्छुक हों, तैयारी करना चाहते हैं, एसआई और एएसआई बनना चाहते हैं, उनका स्वागत है। मस्त होकर पढ़िए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।